सुप्रीम कोर्ट ने एक मस्जिद हटाने के मामले में बहुत बड़ा आदेश जारी किया है। इस प्रकरण को लेकर के कोर्ट में जब जिरह चल रही थी तब पूर्व congress नेता और वकील Kapil Sibbal ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया कि किसी भी तरीके से सुप्रीम कोर्ट का फैसला पलट जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने Kapil Sibbal की तमाम दलीलों के बावजूद बड़ा आदेश पारित किया है। सुप्रीम कोर्ट ने कड़े लहजे में क्या बड़ा आदेश जारी किया और कैसे Kapil Sibbal की सारी दलीलें फुसकी बम साबित हुई, इस रिपोर्ट में हम जानेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट परिसर में बनी मस्जिद को तीन महीने के अंदर अंदर हटाने का बड़ा फरमान जारी कर दिया है। इसके साथ ही कहा है कि मस्जिद बनाने के लिए वक्फ बोर्ड राज्य सरकार से दूसरी जगह जमीन मांग सकता है। इससे पहले साल 2017 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कोर्ट परिसर में बनी मस्जिद हटाने का आदेश जारी किया था। आज हुई सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस सी टी कुमार की बेंच ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के मस्जिद हटाने वाले फैसले के खिलाफ दायर सभी याचिकाओं को सिरे से खारिज कर दिया है। इसके साथ ही कोर्ट ने मस्जिद हटाने के लिए तीन महीने का समय दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि यदि मस्जिद को तीन महीने के अंदर अंदर नहीं हटाया गया तो इलाहाबाद हाई कोर्ट समेत अन्य अधिकारी मस्जिद को तोड़ सकते हैं। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में कहा है कि याचिकाकर्ता चाहे तो मस्जिद बनाने के लिए राज्य सरकार से दूसरी जगह जमीन मांग सकते हैं। मस्जिद हटाने का फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि मस्जिद का एक सरकारी पट्टे यानी कि लीज वाली जमीन में बनी है। इस लीज को साल 2002 में ही रद्द किया जा चुका है। इसके बाद साल 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि यह जमीन सरकारी है, इसलिए कोई भी इस जमीन को लेकर के किसी भी प्रकार का दावा नहीं कर सकता। मस्जिद की ओर से पेश हुए पूर्व congress नेता और वकील Kapil Sibbal ने कहा कि मस्जिद 1950 के दशक से बनी हुई है, इसलिए ऐसे ही हटाने के लिए नहीं कहा जा सकता। उन्होंने कहा कि साल 2017 में सरकार बदल गई और सब कुछ बदल गया। नई सरकार के गठन के 10 दिन बाद एक जनहित याचिका दायर की जाती है। दूसरी जमीन मिलने तक हमें मस्जिद कहीं शिफ्ट करने में समस्या होगी। वहीं इस मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट की ओर से पेश हुए वरिष्ठ अधिवक्ता राकेश द्विवेदी ने कहा कि ये पूरी तरह धोखाधड़ी का मामला है। उन्होंने कहा कि नवीनीकरण के लिए दो बार आवेदन दिए गए, लेकिन इस बारे में नहीं बताया गया कि मस्जिद का निर्माण किया गया है और इसका इस्तेमाल जनता के लिए किया जा रहा है, बल्कि ये कहते हुए नवीनीकरण की मांग की गई थी कि आवासीय उद्देश्यों के लिए इसकी आवश्यकता है। यानी कि आप लोग समझ सकते हैं कि नवीनीकरण के लिए किस तरीके से कानून को ताक पर रखा जा रहा है, सरकार को और कोर्ट को कैसे अंधेरे में रख करके दरअसल बजट पास करवाया जा रहा था। यहां पर सिर्फ नमाज पढ़ने से ये जगह मस्जिद नहीं हो जाती। अगर सुप्रीम कोर्ट के बरामदे या फिर हाई कोर्ट के बरामदे में सुविधा के लिए नमाज की अनुमति दी जाती है तो ये मस्जिद नहीं बन जाएगा। यानी कि सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने कड़े लहजे में फटकार लगाते हुए उन तमाम सभी याचिकाओं को रद्द कर दिया है जिसमें यह कहा गया था कि जो हाई कोर्ट परिसर में, जो सॉरी इलाहाबाद कोर्ट परिसर में जो मस्जिद है उसका नवीनीकरण हो और वो उसकी लीज जो सरकारी पट्टा था वो पट्टा था वो भी 2002 में खत्म हो चुका था। 2017 में ये Kapil Sibbal की तरफ से दलील दी जा रही है कि 2017 में सरकार बदली तो सब कुछ बदल गया, उससे पहले कोई भी दरअसल देखने सुनने वाला नहीं था, कोई भी इस पर ऑब्जेक्शन नहीं उठा रहा था। बावजूद इसके साल 2002 में इसका लीज यानी कि पट्टा खत्म हो गया था, बावजूद इसके इस पर कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं उठा रहा था। साल 2017 में उत्तर प्रदेश की सरकार बदलती है तो तमाम जनहित याचिकाएं दायर की जाने लगती हैं। तो साफ तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने सारी जनहित याचिकाओं को सिरे से खारिज कर दिया और साफ तौर पर कहा है कि अगर सुप्रीम कोर्ट के बरामदे में, हाई कोर्ट के बरामदे में या फिर किसी भी कोर्ट के बरामदे में नमाज पढ़ने की इजाज़त दी जाती है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप कोर्ट को मस्जिद समझने लगें, कोर्ट को मस्जिद करार दे दिया जाए। और इसके अलावा सबसे ज़्यादा हैरत की बात यह है कि मस्जिद के नवीनीकरण के लिए झूठ बोल करके दरअसल पैसे आवंटित करवाने की कोशिश की गई। इसलिए साफ तौर पर वकील ने कहा कि यह धोखाधड़ी का मामला है, झूठ बोल करके नवीनीकरण के लिए पैसे मांगे जा रहे थे। ये पूरा का पूरा मामला प्रकाश में काफ़ी लंबे समय से है, इसलिए इन लोगों की तरफ से जो नवीनीकरण के नाम पर जो पैसे की मांग की जा रही थी उसे लेकर के खुलासा हो गया। तो Kapil Sibbal एक ऐसे मचे हुए वकील हैं, जब भी बात हिंदुत्व के एजेंडे के खिलाफ आती है, जब भी बात किसी ऐसे मुद्दे की आती है जो भारतीय जनता पार्टी के अगेंस्ट में हो और उस फैसले से इम्पैक्ट कहीं ना कहीं bjp की वोट बैंक को या फिर congress पार्टी की वोट बैंक को पड़े तो वो तुरंत वो केस लड़ने के लिए पहुंच जाते हैं। इसलिए Kapil Sibbal अपनी पूरी एड़ी चोटी का जोर लगा करके ये कहते हुए दिखाई दिए कि 1950 के दशक से ये मस्जिद यहाँ पर है, यहाँ पर लोग लंबे समय से दरअसल नमाज अदा कर रहे हैं, तो ऐसे में अचानक से इस मस्जिद को नहीं हटाया जा सकता। तो इस पर कड़े लहजे में सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर कहा कि आपको जहां पर भी नमाज पढ़ने की इजाज़त दी जा रही है, उन्होंने खास तौर पर हाई कोर्ट के बरामदे का जिक्र किया, तो उसे आप मस्जिद समझने की दरअसल गुस्ताखी न करें, वो ज़्यादा अच्छा होगा, ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा गया। मसलन Kapil Sibbal की तमाम दलीलों के बावजूद भी सुप्रीम कोर्ट ने वही फैसला सुनाया जो फैसला होना चाहिए था, जो वाकई में काफ़ी समय पहले जो है जो हाई कोर्ट की तरफ से फैसला सुनाया गया था उस पर ही अमल हो जाना चाहिए था। लेकिन हमारे देश की जो कानून व्यवस्था है, जो कोर्ट के प्रोसीजर हैं, वो इतने ज़्यादा पेचीदा होते हैं कि आप समझ सकते हैं कि 2017 से मामला लटका लटका आज 2023 शुरू हो गई, अभी भी इस मामले को लेकर के कोई भी सही फैसला या फिर यूं कहें कि जो कोर्ट की तरफ से फैसला आया था उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया जा किया जा सका था, क्योंकि हाई कोर्ट की तरफ से जो फैसला आया उसको तुरंत सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई, दे दी गई। तो जाहिर तौर पर इसमें लंबे वक्त से दरअसल ये सारी की सारी चीज़ें चली जा रही थी। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने कड़े लहजे में सारी याचिकाओं को खारिज कर दिया और ये कहा है कि अगले दो से तीन महीने के भीतर भीतर अगर इस मस्जिद को वहां से नहीं हटाया गया तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और हाई कोर्ट के जज इस मस्जिद को तोड़ने का फरमान जारी कर देंगे। फिर बाद में ये ना कहा जाए कि इन्हें वहां से मस्जिद हटाने का वक्त नहीं मिला। बाकायदा तीन महीने का तकरीबन समय दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से और तीन महीने के बाद में साफ तौर पर इस पर कार्रवाई शुरू कर दी जाएगी। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी स्पेसिफिकली मेंशन किया है कि आप राज्य सरकार से कहीं और पर जगह मांग सकते हैं, इसके लिए आप इसको कहीं और पर बनवा सकते हैं, क्योंकि यह आपकी धार्मिक भावनाओं का सवाल है, ये आपके धर्म का सवाल है। इसलिए ये तो नहीं कहा जा सकता कि इसको यहाँ से हटाया जाएगा, कहीं पर और नहीं बनने बनने देने की इजाज़त होगी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप राज्य सरकार से गुहार लगा सकते हैं और इसके बदले में कहीं और ज़मीन लेकर के वहाँ पर इसका भव्य निर्माण आप लोग कर सकते हैं। बहरहाल जो सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फरमान जारी हुआ है मस्जिद को हटाने को लेकर के इलाहाबाद हाई कोर्ट के परिसर से, और जो Kapil Sibbal तमाम दलीलें दे रहे थे, जो उन्होंने पूरा एड़ी चोटी का जोर लगा दिया कि किसी भी तरीके से इस मस्जिद को बचाया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनकी एक नहीं सुनी। इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।